वेल्कम टू रेड़ ओन इंटर्टेन्मेंट टीवी की दुनिया के मोस्ट पॉप्लर रियल्टी शो बिग बॉस में एक से बढ़कर एक ट्विस्ट एंटर्स देखने को मिल रहे हैं जिसकी वजह से फैंस की बेचेनी बढ़ गई है बिग बॉस सीजन 14 में रोमाज बलना शुरू हो गया है घर में जगडों के साथ साथ शाजिस और गेम देखने को मिल रहे हैं अब बिग बॉस के घर में वाइल्ड कार्ट एंटरी भी होने चा रही है जो गेम को पूरी तरह से पलड़ देंगे जी हाँ इस हबते ही घर में जवरदस कंटेस्टेंस की एंटरी होने वाली है जो घर में धमा का मचा देंगे कलर्स की ओर से जारी के गए एक प्रोमो में दिखाया गया है कि वीकेंड के वार में दो एक्ट्रेस की बिग बॉस की घर में एंटरी होने जा रही है ये एक्ट्रेस F.I.R. शो फेम कविता कौशिक और एक्ट्रेस नैना सिंग है कलर्स की ओर से जारी के गए प्रोमो में दिख रहा है कि दोनों एक्ट्रेस स्टेज पर धुआदार एंट्री ले रही है और डांस करती हुई नजर आ रही है वीडियो में दिख रहा है कि कविता कौशिक और नैना सिंग सॉलिट एंट्री लेती हुई दिख रही है वहीं प्रोमो के कैप्शन में लिखा है कविता कौशिक और नैना सिंग आ रही है बिग बॉस से घर में पलटनिस गेम का पूरा सीन बिग बॉस शुरू होने से पहले भी घबरे आई थी कि कविता कौशिक घर में एंट्री ले सकती है हाला कि उन्होंने ट्वेट करते हुए इन सभी घबरों को जूटा ठहरा दिया था बिग बॉस का एक प्रोमो और सामने आया है जिसमें सल्मान खान जान गुमार शानो की हकीकत बता रहे हैं और निकी तंबुली के सामने उनका असली चहरा दिखा रहे हैं इसके लावार सल्मान खान रूबीना को कहते हैं कि वो अच्छा केल रही है तो वहीं दूसरी तरफ रूबीना दिलेक की जमकर फटकार लगाते हुए कहते हैं कि वो अपने गेम में उन्हें ना कसीटें इसके साथ साथ सल्मान खान रूबीना को याद दिलाते हैं कि वो शो होस्ट करते हैं और वो घर में रहती हैं इसलिए वो किसी तरह की गलत फैमी में ना रहें और नहीं अपने आप से उनकी कोई कंपेर करें इस बीच बिग बॉस का एक नया प्रोमोर सामने आया है जिसे वीकेंड के वार में दिखाया जाएगा जिसमें पवित्रा पुनी और एजास खाना आखों में आके डाले अपने दिल का हाल बया करते हुए नजर आ रहे हैं बिग बॉस सीजन 14 में दो लोगों के बीच प्रेम पनप रहा है इससे पहले एकरार हो चुका है लेकिन अभी तकरार का दौर है दोनों एविक्षन के बाद रेड जॉन के एरिये में हैं टास के दौरान संचालक के रूप में दोनों के बीच गंदी वाली लडाई भी हुई है लेकिन इतना तो हम सभी जानते हैं बिग बॉस से घर में तीन महीने का लंबा सफर कब प्यार में बदल जाए कोई नहीं चांता फिर यहां तो पहले ही जग जाहिर हो चुका है कि पवित्रा और एजास के बीच प्यार का रिश्ता है फिलाल जो दिख रहा है वो नाराज़गी है नफरत नहीं बिग बॉस में हर कोई अपनी एक जिन्दगी पिशे छोड़ कर पहुँचा है पवित्रा को लेकर दावे हो रहे हैं कि वो पहले से शादी सुदा है पती के साथ उनका तला का मामला चल रहा है यानि कि पवित्रा ने कहीं ना कहीं प्यार में धोगा जरूर खाया है जबकि दूसरी तरफ एजाज ने भी ये एकसेप्ट किया है कि उनका पास्ट रिलेशन बेहत खराब रहा है बात कोड कशेरी तक पहुँच गई थी वो अंदर से बिल्कुल तूटे हुए हैं और उनकी हिम्मत नहीं है कि वो किसी दूसरे रिष्टे में जाए कुल मिलाकर एजाज और पवित्रा दोनों ने अपने पास्ट रिलेशन में दुख जिले हैं इनसान है इसलिए दुनों को प्यार div, सम्मान और केर की जर्वत है ऐसे में दुनों अभी भले ही लड़ रहे हों इतना तो तेह हैं कि आने वाले दिनों में ये बिग बॉास के पहले कपल बनने वाले हैं और बिग बास के घर में जवरदस ध्रमाल मचाने वाले हैं इसके साथ साथ इस नए प्रोमो वीडियो में आप देख सके हैं कि किस तरह से पवित्रा पुनिया अजास खान को बत्तमीज के साथ साथ प्यारा और क्यूट कहती हुई नजर आ रही है उनकी नजरों में अजास को लेकर प्यार साफ दिख रहा है आने वाले टाइम में बिग बॉस ये घर में ये कपल जरूर धमाल बचाएगा फैंस को इन दोनों की जोड़ी भी पसंद आ रही है बिग बॉस की हर अबडेट पाने के लिए आज ही हमारी चैनल व्रेड ओन इंटर्टेन्मेंट को करें सब्सक्राइब इसके साथ साथ हमारी वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले